Hey everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। और नाइट का टाइम है। हाँ, परी लगवा रही है अपने हाथों पर मेहंदी। कल उसे स्कूल जाना है, लेकिन कल उसके लिए एक स्पेशल डे भी है, सिक्सटीन मार्च। और आज उसका मेहंदी का मन था। मैंने बोला था उसको होली पर लगवा लेना, लेकिन नहीं, आज उसका मन था। कल उसका बर्थडे है और दीदी आई हुई है यहाँ पर, सब लोग बैठे हुए हैं। ये मेहंदी रखी हुई थी फ्रिज में है, मैं है ना फ्रिज में ही रख देती हूँ, बाहर रखते हैं तो वो थोड़ी सी ख़राब हो जाती है, तो रखी हुई थी उसी को लगवा रही है। अब बच्चों को होता है अपने बर्थडे का और उस स्पेशल डे का काफ़ी दिनों से इंतज़ार, एक एक दिन बच्चा गिनता है उस टाइम के लिए। तो यहाँ पर वो मेहंदी लगवाएगी। और वैसे उसने दिन में ही है ना अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर ली थी, सारा कुछ पढ़ के है ना सुना के उसने बोला कि अब मैं फ्री हूँ, थोड़ा सा टाइम मुझे दे दीजिए, मैं मेहंदी लगवाऊँगी। और सुबह स्कूल जाएगी, पेपर है उसका, और पेपर भी काफ़ी हार्ड है, मैथ का पेपर है। मैथ्स के पेपर से तो वैसे ही वो डरती है। तो सुबह को वो रेडी हो गई थी स्कूल जाने के लिए और आज वो विदाउट यूनिफॉर्म जाएगी। रेडी हो गई है और अपनी मेहंदी दिखा रही है और मैसेजेस पढ़ रही थी जिन्होंने उसको है ना बर्थडे विश किया, हाँ उन सब के रिप्लाई दे रही थी। अब चेक कर रही थी कि किसको मेरा बर्थडे याद है। और अथर्व की छुट्टी है, उसकी छुट्टियां पड़ गई है। तो और सुबह का टाइम है ना भाग दौड़ का होता है। आज मैंने उसके लिए है ना बनाया है पास्ता, कल मांग रही थी, वो लेट हो गया था, तो मैंने सोचा चलो आज उसको बिना बोले ही बना दिया, तो उसको है ना एक सरप्राइज़ मिल गया। उसे काफ़ी टेस्टी लगता है और जिस तरह उसको पसंद है उसी तरह मैंने ये मैक्रोनी बनाई है। और देखने आ रही थी बार बार, वैसे स्कूल में नहीं लेके जाती क्योंकि एग्ज़ाम टाइम में है ना वो टिफ़िन लेके नहीं जाती, बस खाकर ही जाएगी। लेकिन फिर भी है ना वो ही पूरे टाइम में आती है, छोटा बैग लेके जाती है। वो बोलती है कि टाइम नहीं मिलता, फिर नौ बजे से है ना पेपर स्टार्ट हो जाता है। और अथर्व भी सो के उठ गया, आज जल्दी उठ गया। वो ही होता है ना बच्चे जिस दिन स्कूल होना तो उस दिन तो नहीं उठेंगे, और वैसे ही है ना उठ के बैठ जाएगा। तो यहाँ पर फिर परी को भेज रहे हैं स्कूल और उसके पापा लेके जाते हैं, साथ में मैं भी जाऊंगी। मैं मुझे है ना शॉप पर दूध लाना है तो उसके लिए जा रही थी। मैंने सोचा चलो इन्हीं के साथ निकल जाऊंगी, फिर उधर से मैं अकेली आ जाऊंगी, ये दोनों है ना निकल जाएंगे इसको स्कूल पर छोड़कर, फिर चले जाएंगे अपने ऑफिस। और देखिए यहाँ पर मैंने है ना अपनी न्यू बेडशीट निकाल ली है, काफ़ी टाइम से रख रखी थी। और वाइट कलर है ना मेरा फेवरेट है, दोनों ही बेड पर मैंने बेडशीट नहीं डाल दी है, इस पर फिरोजी कलर की।
और दूसरे बेड पर डालूँगी मैं वाइट कलर की, इस पर फ्लावर बने हुए हैं, बहुत ही प्यारी लगती है, मेरी फेवरेट है। सोच रखा था पहले ही मन में कि उसी दिन डालनी है। और ये मैंने जो बेडशीट डाली थी, ये पहले दिन डाली थी, क्योंकि बच्चे हैं ना, अगर मैं पहले डाल देती तो गंदा कर देते हैं। सारा काम हो गया था, उसके बाद बेडशीट चेंज की है। लंबाई चौड़ी काफ़ी अच्छी है, पसंद आई, बहुत सुंदर लग रही थी बेडशीट। और इसी के ऊपर डाल दी, क्योंकि रात में है ना, जब सोएँगे तो इसको उतार देंगे और जो इस पर पहले हुई डली हुई है, वो रह जाएगी। तो मैं देख रही थी कि कैसी लगेगी, लेकिन सच में डल कर है ना, बहुत ही सुंदर लगी। और लाइट कलर वैसे भी है ना खिल कर आता है। मेरे जो बेड का कलर है वो ब्राउन कलर है, डार्क ब्राउन, और उस पर वाइट कलर की बेडशीट बहुत ही प्यारी लग रही थी। और यहाँ पर परी का फेवरेट स्माइली रख दिया है। काफ़ी टाइम से ये इसके साथ रहता है, देखकर है ना पूरा घर आगे चेक करती है, उसे है ना कुछ अलग सी चीज़ दिख जाए तो पहले देखती है कि क्या क्या हुआ है क्या क्या किया है नया एक्सपेरिमेंट मम्मा ने। तो देखिए ये मेरा बेड है ना बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो गया है, साफ़ सुथरा। और देखिए यहाँ पर आ गई है ARADHYA की दूसरी मौसी भी, ये उसी दिन आई थी और मुजफ्फरनगर से आई है तो काफ़ी लंबा सफ़र तय करके आए हैं। मुजफ्फरनगर से दिल्ली का सुबह जल्दी ही निकल गई थी और काफ़ी टाइम हो गया इन्हें, बारह साढ़े बारह बजे का, का टाइम था। तो हो ही जाता है कितना भी जल्दी कर लो। तो <laughs> यहाँ पर ईशा नाच रही थी, अभी शादी हुई थी इस लड़की की जनवरी में, जिसके ब्लॉग मैंने डाले थे। तो सब लोग इकट्ठा हो गए हैं, यहाँ पर चाय नाश्ता पानी चल रहा है हम सबका। और दोनों ही दीदी के पास है ना लड्डू गोपाल है, बस मैं ही मेरे ही पास नहीं है, पता नहीं कब आएँगे, जब भी आएँगे देखा जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग चाय के साथ जो पूरियाँ रखी थी वो खा रहे हैं, पूरी सब्जी, और साथ में डांस भी इंजॉय हो रहा है। जिसको आता है ना डांस उस पर नहीं रुका जाता, वो तो करता ही है। और अभी तो यहाँ पर ARADHYA नहीं आई, उसका अभी टाइम नहीं हुआ है, तो ढाई बज जाते हैं उसको आने में। और आज है ना ARADHYA को इतना बड़ा सरप्राइज़ मिला जिसके बारे में है ना न मैंने सोचा था ना ही ARADHYA ने और किसी ने भी नहीं सोचा था कि इतना बड़ा सरप्राइज़ उसे मिल जाएगा। क्योंकि आज जो मेरा भांजा है ना वो लद्दाख से आया है और अचानक से ही उसका आने का बिल्कुल भी प्रोग्राम नहीं था, एकदम से अर्जेंट उसने बताया, तुरंत उसने फ़्लाइट की टिकट ली और आ गया।
अचानक से हमें भी है ना बिल्कुल टाइम पर ही पता चला कि आज वो आने वाला है। और ब, आ, मुझे तो है ना उसने फ़्लाइट में बैठने से पहले बताया क्योंकि फिर उसका फ़ोन बंद हो जाता कि मौसी मैं आ रहा हूँ। मुझे अर्जेंट ही मैंने फ़्लाइट की टिकट की थी और बस आ गया। और ARADHYA को तो बिल्कुल भी पता नहीं चला। जब उसने गेट खोला तो तब देखा और वो सच में बिल्कुल।